हेलो मेरे भाई लोग कैसे हूँ आप लोग तो मेरे भाई लोग डोग डोगली स्मेकडाउन में वापसी से पहले ही इतिहास रच देने वाले हैं हमारे रोमरिंग्स जीगा फ्रेंड हमारे रोमरिंग्स स्मेकडाउन में रिटर्न से पहले इतिहास रचने वाले हैं तो आखि कि मेरे चानल पर पहली बार हो तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथी में बेल आइकन को भी दबाते जिएगा ताकि मैं फ्यूटर में कई वीडियो डालू तो सबसे पहले आपके पास ही पॉंक्च चुरे वीडियो आपको थोड़ी सी पसंद है तो इस वीडियो को भी एक लाइक जरूर करते जिएगा तो चलिया भी जाया टाइम ना लेते हुए इस वीडियो को सुरू करते हैं तो फ्रेंज रूमर रिंग्स के डर्वली केरियर ने साल 2020 में नया मोड लिया था और आज 3 सालों के बाद वो कंपानी के सबसे बड़े सुप आने वाले हैं आपको बता दे की रूमर रिंग से सब्सक्राइब में आने वाले हैं जो करीब देर महीने के अंदर उनका पहला एपर एरेंज होगा 15 दिसंबर के समेकडाउन से दो दिन पहले ही रूमर रिंग्स का एतिहासिक टाइटल रेंज 12 सदीनों के आंकरे को पार कर चुका होगा आज तक चेंपियन के रूप में केवल तीन रेसलर सी 12 सदीन या उससे ज्यादा समय तक चेंपियन रह पाए हैं मौजूदा समय की बात करें जो सायद डवली ने संकेत दे दिये हैं कि रूमर रिंग्स का रूरेंग नबल 24 में परती बंद ही कौन हो सकता है सर्वाइवर से जोए 23 में वाफसी के बाद रेंडी ओटन को ट्राइवल चीप के संभावी चैंजलेंजर के रूप में पेस किया जा रहा है जिन से रूमर रिंग्स की भीड़त को समर सलेम 22 के लिए प्लान किया गया था हलांगी ये मैच तो नहीं हो पाया क्योंकि हमारे रेंडी ओटन इंजर्ड हो गये थे और उसी इंजर्ड के बाद फ्रेंस में आप सभी को बता दूँ अगस्त के महीने में समर सलेम का इवेंट होता है और इसी इवेंट के लिए हमारे रोमर इंग्स का प्लान हो गया था मैच और इसी महीने के लिए हमारे रोमर इंग्स का मैच कनफर्म हो गया था रेंडी ओटन के साथ और यह मैच होने भी वाला था कि मैई के महीने में हमारे रेंडी ओटन इंज़र्ड हो गये थे और इंजाड होने के करीब देर साल बाद हमारे डगवली में रिटन आये रेंडी ओटर और बताये यह जा रहा है कि इस बार के फ्राइएट इस मेंगडाउन पर जब हमारे रोमर इंग्स रिटन आएंगे तो उनके सेगमेंट में हमारे रेंडी ओटर दखल अंदाजी करने वाले हैं जिससे इनके बीच के स्टोरी लाइन की भी सुरुवात हमें देखने को मिल सकती है और जैसा कि हम लोग जानते हैं हमारे रेंडी ओटर हमारे जिम्यूस और सोलो सीगवा पर भी हला बोल चुके हैं इस बार के फ्राइट इस मेंगडाउन में हमें रोमर रिंग्स और रेंडी ओटन एक दूसरे के फेस टूफेस भी देख सकते हैं जहां पर रेंडी ओटन हो सहीगा तो हमारे रोमर इंग्स पर एटेक कर दें जो की देखने में काफी माजा आने वाले आप लोग बिल्कुल भी इस बार का फ्राइट इस मेंगडाउन बिल्कुल मेंस मत कि जीएगा और आप लोग अप्री रेंड में जोर बताएगा कि आपके इसाब से रोमर इंग से टाइटल रेंज कि इतने दिनों तक रहने वाला हैं संते जाद आप लोग यह बद भी कमेंट में जोर बताएगा कि यह रोमर रिंग्स का यह रिकॉर्ड आपको अच्छा लग अच्छा लगी लेख़ घगग रेंड लिकॉर्ण आपको अवका अवको ऑी इसाध चुर्णा बताए़ लेख़गों में जोर बताए़ब कि डिकॉर्णा इसाब से रिकॉर्णा नीं कर दोगों में जोर आपको अबको बताए़ जएब जोर श्यक्चा आब इसादाई